सनातन धर्म में वास्तुशास्त्र का विशेष महत्व है। गृह निर्माण से लेकर प्रवेश तक वास्तु नियमों का विधि विधान से पालन किया जाता है। गृह प्रवेश के बाद भी सभी चीजों को वास्तु के हिसाब से रखा जाता है। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि और शांति बनी रहती है। अनदेखी करने से वास्तु दोष उत्पन्न हो जाता है। एक बार वास्तु दोष लग जाने के बाद व्यक्ति के जीवन में कुछ भी सही नहीं होता है। परिवार में सदस्यों के मध्य कलह की स्थिति बनी रहती है। साथ ही आर्थिक स्थिति भी बदहाल हो जाती है। अतः वास्तु नियमों का पालन जरूरी है। वास्तुशास्त्र में नकारात्मक शक्तियों को दूर करने के विशेष उपाय बताए गए हैं। अगर आप भी वास्तु दोष के चलते जीवन में मुश्किलों का सामना कर रहे हैं तो गूगल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके उपयोग से घर में व्याप्त वास्तु दोष दूर हो जाता है। आइए इसके बारे में जानते हैं। तनाव दूर होता है। अगर आपके परिवार में सदस्यों के मध्य कलह की स्थिति है तो घर पर Guggal Dhoop जलाएं। इस उपाय को आप विशेष दिन पर कर सकते हैं। एकादशी, त्रयोदशी, अमावस्या, पूर्णिमा तिथि पर घर में गुग्गल धूप जलाने से नकारात्मक शक्तियां दूर हो जाती हैं। साथ ही पति पत्नी के मध्य रिश्ते मजबूत होते हैं। इसके अलावा मानसिक तनाव से भी मुक्ति मिलती है। नेगेटिविटी दूर होती है। वास्तु जानकारों की माने तो घर में लगातार सात दिनों में गुग्गल धूप में पीली सरसों मिलाकर जलाने से नकारात्मक शक्तियां दूर होती हैं। साथ ही घर में सुख, समृद्धि और शांति आती है। इस उपाय को शनिवार के दिन से प्रारंभ करें। शनिवार की शाम को आरती अर्चना करने के बाद गुग्गल धूप जलाएं। अब धुएं को पूरे घर में दिखाएं। बनेंगे बिगड़े काम। अगर विशेष काम में आपको सिद्धि नहीं मिल रही है तो आप गुग्गल धूप से उपाय कर सकते हैं। इसके लिए शुद्ध घी, पीली सरसों, लोबान और गुग्गल को गाय के कंडे पर लगातार 21 दिनों तक शाम के समय जलाएं। इस उपाय को करने से बिगड़े काम बनने लगते हैं। साथ ही सभी कार्यों में सिद्धि प्राप्त होती है।